जेदर मेस मैं चितरंजन रहा हूं मैं ऐसे टोफिक्स में आज बात करने जा रहा हूं कि आदिवाशी स्माज के महिलाएं शराब क्यों मनाती है कि यह हमारे कोश्चर मार्क है कि आज देखने में मिलता है कि आदिवाशी स्माज के जो महिलाएं है कि वो शराब बनाने के लिए हुआ कि अ दुस्जा से बनाती है क्या उमंता से मनाती है क्या परिवार पालने के लिए माती है या खुद पीने के लिए या समाज की लोगों को पिलाने के लिए क्या है कि यो बनाती है। कि सिराफ क्या अच्छी चीश है भहत अच्छी चीश है क्या शारे लोग जानते हैं बना रहे हैं वो भी जानते हैं कि स्रौब Axie नहीं है पी रहें वो भी जानते कि स्राब अच्छी चीज नहीं है पिलार हैं वह जाता है अच्छी चीज नहीं है फिर यह हम सारे को गुलामीませ चेह बड़े हो, चेह पी रहे हो, चेह नहीं पी रहो। सारे लोग जानते हैं कि ये सराब बहुत ही हमारे समाज के रिए ख्राब है। कि अच्छा नहीं है फिर भी आज हमारे समाज की माताएं ही इस स्राब को बना लिए देखिए हमारे माताओं से कहना चाहूंगा हमारे समाज के वाहनों से कहना चाहेंगे बांजी यह जो स्राब है में ऐसे स्राब जो हम बना रहे हैं उसके पीछे अच्छा भी है हूँ अच्छाए तो क्या है कि हमारा क्रा रहे और उसको पीने के बादब में हम लोग मस्त होते हैं उसको पीने के बाद में सुराब जाता है हमारा शंगठत दिखाए दोता है हम एक दित हो जाते हैं नहीं आने वाले आदमी भी आ जाते हैं तो इस में गून तो इस परकार के है लेकिन इस गूनों के पीछे परिणाम में जब हम देखते हैं इसका कितना खतरनाक और कितना दुस परिणाम है इस में थोड़ा से विचार करना आप बना रहे हैं हमारे समाज की महिलाई जो बहुत सारे महिलाई बनाती है और बनाने की जो फीचे जो वस्तम निता है वो किसी जिवा नहीं है बहुत सारे लोगों ने प्रयास किया कि सराम नहीं पीना चाहिए नहीं बनाना चाहिए कभी कुछ होता है कभी नहीं होता है शुरू होता है अंतो होता है कभी बनाएं में कभी नहीं बनाएं इस परकार की जो कोशिशे लगातार हुआ है पर मैं माताओं से कहना चाहूंगा कि माताओं ये हमारे समाज के लिए ही नहीं आप के लिए भी ये भूत ही खराब है यही हमारे समाज के लोगों को तास और नास कर रहे हैं आप भी जानते हैं, आप नहीं जानते हो बात नहीं है आप भी जानते हैं बहन आप भी जानते हैं मेरे माता आप भी जानते हैं कि बुरा चीज है देखिए कितने बच्चों को ये सराब ने मार दिया है ये सराब ने सराब पी के एक्सिडेंट हुआ है सराब पी के एक्सिडेंट हो तो मर चुके है कोई गुवा में गिर के मर चुका है कोई पीते पीते उनका आदत इतना हेविट गंदा हो गया कि उसके बिन रहा नहीं जा रहा है उसका जीवर पढ़ाई करने का समय होता है उसका जिन्दगी उसको अच्छा बनाने का समय में वो शराब के आदे हो गया हूँ क्या करेंगे आपके या बहुत सारे जो हमारे समाज के पती दे लोग है उलोग देखें तहरु पी-पी-पी की मर चुकि कितने ह सराब से मरे हुई भेटी हैं हमारे समाज की लोग ने कितने माता हैं देकर भी दुबा है चुकी सराब ने पत्दी को मारा आज हमारे माता ही ही उसी को फिर बना रही है उसी को फिर इस्तमाल कर रही है फिर उसी को दोस्तिक रूप में उसको सहिली की रूप में उसको शिकार कर रही है और वो सराब तो पहले हमको आदत खाब किया पीया पीने के बाद में बच्चे का नुक्सान हुआ पती का नुक्सान हुआ फिर भी हम लोग उसी में दिपते हैं तो सराब जब बनाते हैं तो आपके घर दोसित होता है आपके घार का जो अतावन होता है, जो हवा होता है, वो दोसित होता है, वो दोसित जो होता है, उसी दोसित में आप पियो या ना पियो, आपका जो मैंड होता है, आपका जो बिचार होता है, वो बिचार गंदा होता है, इसलिए हम अपने मादाओं से मैं कहाना चाहूंगा, कि आप लोगों को से मेरा नियुदन है कि आप लोग मेरी बातों को आप लोगो लग रहा है कि मैं शही राह और शही रास्ता पताने का जो एक काम कर रहा हूँ तो अपने सुन्दर समाज के निर्मान के लिए आप पिए श्राप बनाना के रिप्या चोड़ दिजी अगर आप वना भी रहे हैं आपको कुछ मजबूरी है उसको तो मीमान चाहता है अचलों मजबूरी है लेकिन आज हम लोग सबसे आसान रा सबसे आसान रा यही भूर लेते हैं या हमको सुराब बनाना है और सुराब बेचना है पी रहे को लोग अपने ही लोग, पिला रहे को अपने ही लोग, मर रहे हैं अपने ही लोग, नुक्सान भी अपने ही, धन की नुक्सान, पैसा की नुक्सान, मन विचार की नुक्सान, बहुत सारे चीज नुक्सान है और नुक्सान होते हुए जानते हुए भी छोड़ नहीं पार है तो इस समाज को आप फी लोग मात्रित सकती यह हमारे माता और बहाने आप फी लोग हमारे समाज को सही दिसा दे सकती है अगर आप लोग, सारे लोग जी मेरे बातों को सुनेंगी, उनसे मैं चाहूँगा कि आप दीरे दीरे आइस्ता आइस्ता प्रान कर लेजिए कि हमारे समाज का ये दुस्मन है, इस दुस्मन को किसी भी हालत में छोड़ देंगे. इसके लिए आपको छोड़ने के लिए एक निरने लेना होगा, आपको एक कटूर निरने लेना होगा, एक मजबूत निरने लेना होगा, ये आपके इच्छा के विप्रित जा सकता है. क्योंकि अभी आप इसके द्वारे इंकम त्राप्त करने के कोशिस कर रहे हैं, इंकम मिल रहा है, अगर ये बंद हो जाए तो आपको काफी परिसानी हो सकता है, लेकिन जो इसके द्वारा पीपी के मर रहे हैं, इसके द्वारा लोगों का जो नुकसान हो रहा है, समाज का जो इस चीज को समझें, बहुत गलत चीज है, इसलिए आप लोग मत बनाएए, और मैं चाहूँगा कि आप लोग के पास में जो बनाने वाला समान है, उनको भी दोड़ फोड़ फेक प्राग देचिए, मत बनाएए, मत मनाएए, क्रिपी, मुझी अपने समाज की लोगों को मतव खतवार देखता है, दर्द बहुत होता है, आप लोगों भी दर्द जरूर होता होगा, सारी लोग यही कहते हैं हमारा समाज को आज दारुन बरबाद कर रखा है, बरबाद किसने की जाने हैं, आप लोगों ने, हम लोगों ने, और माताओं से कहना चाहेंगे कि आप लोग पर तुड़ा बहुत कंट्रोल जो रोगा। लेकिन आपके बनाई हुए शराप से तो मतवार नहीं होगा। आपके बनाई हुए शराप को पीकर वो मरेगा तो नहीं हो, आपको पाप तो नहीं पड़ेगा। अगर आपके बनाई हुए दारुपी को किसी देंट कर रहा है, या मर रहा है, इसी का घर उजड रहा है, उनको बच्चा अनात हो रहा है, तो आप भी बाप के भकेदारी है, श्राब बनाना पहुत लिए, बाप काम है, इस चीज़ को समझे, जीवन क्या है, आज ना काज है, कल हम लोग हमारा जीवन चले जाता है, जीवन है, निर्थियों दोनों साथ में चलती रहती है, आपके पास में जो साधान है, उसका सही उपयोग कीजिए, पईशा का सही उपयोग कीजिए, कम खाये, लेकिन सुख से जिन्दकी जीए, और ये हमारे समाज का जो दुसमन है, इस दुसमन को मत पाली, मत सम्हाल के आते रहेंगे सराफ बनाने वाले पहन लोगों से और हमारे मातित सक्ति जो है उनको जरूर दुख लगेगा लेकिन मैं अपने समाज के हीद के लिए थोड़ा कड़वा घुट या इंजिक्शन देने का काम कर रहा हूं अगर मेरे बातों में आप सहमत हैं तो जरूर इस बात पर अमल किजिएगा और अगर फिर ही लगता है कि यह सब नहीं हो सकता है बहुत लोग काते हैं कि यह सब हमारे समाज की लोग शराब नहीं छोड़ सकते हैं और सही बात विए इसा लगता है कि नहीं छोड़ सकते हैं लेकिन हम सारे लोग तो नहीं कुछ नुकुछ अगर ह और कुछ नो कुछ लोगों का जीवन को परिवर्तित और बदल सकते हैं और हम सारे को इस परकार के पाल करने के और सकता है होना नहीं होना परिनाम क्या होगा नहीं होगा उसका जिंता परिनाम उनके उपर है भगवान के उपर है धर्मेश के उपर है अपना काम है, करना, सही काम करना, सही मर्दसन करना और सही चीज़ों को पताना बाकि क्या होगा नहीं होगा उसका तो हम और आप नहीं कर सकते हैं पर नाम हमारे हाथ में और आपके हाथ में नहीं है तो चलिए आप लोगों को वीडियो देकर जरूर दुख लगेगा अगर दुख लग रहा है तो माप कीजिए और आपको अगर प्रसंता होती है तो मैं उनसे भी कहूंगा को जो बना रहे हैं उनसे तोड़ा मदद कीजिए उनको सहीयो करिये उसका मान से किसी को उपर आप यह सम्मत किजिए आप दूसरा कोई दंधा कर लेजिए काम कर लेजिए विसक आप चाना बेच लेजिए विसक आप कुछ चोटमटे काम कर लेजिए या कुछ और भी काम कर लेजिए गाय बाल सकते हैं बकरी बाल सकते हैं और भी चीज है यह आपके काम आ सकते हैं यह कि हमारे माता हैं सारे लोग तारू बना छोड़ दे इस से हमारे समाज़ें खुछ सारी सुधार हो सकता है ऐसे हम को लगता है चलिए मैं इतना ही बोलकर अपने बातों को समात करता हूँ जैदर मेर्स